नमस्कार, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हों। आज मैं आप सभी को सूर्य रेखा और पर्वत के विषय में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला रहूँगा। यहाँ पर सूर्य रेखा और पर्वत के माध्यम से आप अपने जीवन में होने वाले सफलता, असफलता, नाम, इज्जत, शोहरत, वैभव, कीर्ति, इन सारी चीज़ों के साथ साथ आपका कितना वर्चस्व या कितना पकड़ आपके कार्य क्षेत्र में या घर परिवार में या समाज में रहेगा, इसको आप पता लगा सकते हैं। ऐसे तो हथेली में अनेकों प्रकार के योग निर्मित होते हैं अथवा हथेली के सिर्फ आकार के बलबूते पर बताया जा सकता है कि ऐसा जातक अपने जीवन में कितनी बड़ी उपलब्धियाँ हासिल कर सकता है या कहाँ तक पहुँचने की इस व्यक्ति की औकात है। लेकिन अगर वास्तविकता में देखा जाए तो सफलता सबसे महत्वपूर्ण रूप से हमको सूर्य के क्षेत्र से ही दिख पाती है। सूर्य का क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि अगर ये यहाँ का पर्वत दब गया तो ऐसे जातक के अंदर चाहे लाखों काबिलियत क्यों ना हो, दुनिया के सामने नहीं आ पाता। और अगर सूर्य का क्षेत्र दबा हुआ है और सिर्फ छोटी सी यहाँ पर एक बहुत हल्की सी रेखा भी मौजूद हो तो ऐसा जातक कोई भी छोटा मोटा काम करेगा, खूब नाम फैल जाएगा। और अगर इसी में क्रॉस का अगर चिन्ह बन गया तो ऐसा जातक कि, किसी भी प्रकार की गलती कर ले, लाख बार छुपा ले, वो छुपने नहीं वाला है। और अगर यहाँ पर क्रॉस नहीं बना और इसके अलावा यहाँ पर स्टार का साइन बन गया तो ऐसा जातक चाहे कितनी ही गलतियाँ क्यों ना कर ले, दुनिया के सामने इसका नकारात्मकता नहीं आएगा। दुनिया को पता ही नहीं चलेगा कि किस प्रकार की गलतियाँ या किस प्रकार का इस व्यक्ति का आंतरिक रूप से मन है या किस प्रकार के इनके षड्यंत्र या किस प्रकार का इनका नकारात्मक तत्व है। तो यहाँ पर सूर्य रेखा इतना अहम रोल निभाता है कि रंग से राजा या राजा से रंग आसानी से बना देता है। और आज के टाइम में नाम इज्जत बनना या खराब होना बहुत मामूली सी बात हो गई है। क्यों ऐसा हो गया? क्योंकि सूर्य का जो क्षेत्र है वो हमको करियर के बारे में सबसे पहले दर्शाता है। हम किस प्रकार से अपने काम को तवज्जो देते हैं, काम की प्राथमिकता को, को रखते हैं, उसको दर्शाता है। तो यहाँ पर मैं कुछ चिन्हों के विषय में आपको पहले बता देना चाहूँगा। किसी के भी हाथ में अगर इस प्रकार के चिन्ह हैं तो आप समझिएगा कि आप वास्तव में बहुत ज़्यादा भाग्यशाली हैं, बहुत बेहतरीन लेवल की तरक्की कर पाएंगे और ये तरक्की सिर्फ संघर्ष के द्वारा आएगी। सूर्य की रेखा कभी भी पका पकाया माल नहीं देती। इसका सीधा मतलब यह है कि कुछ भी आपको बैठे बैठाए नहीं मिलेगा, अत्यंत संघर्ष करना पड़ेगा, दुनियादारी से अलग हटना होगा, एकदम पागलों जैसा काम करना पड़ेगा, क्योंकि ये सूर्य की रेखा भूत बना देती है काम में, ये इतना संघर्ष देती है। व्यक्ति के ऊपर निर्भर है, अगर व्यक्ति उतनी मेहनत खुद अपने मन से कर रहा है, आत्मा से कर रहा है, दिल से कर रहा है, तो ये सूर्य रेखा उतना तकलीफ परेशानी नहीं देगा या फिर उतना संघर्ष नहीं आएगा। लेकिन अगर कोई व्यक्ति आलसी है या कामचोर है या अपने काम को टालते हैं तो फिर ये सूर्य रेखा इतना उस व्यक्ति को तकलीफ पहुंचाएगी, लेकिन कैसे भी कर संघर्ष किसी भी प्रकार से होते हुए जीवन में निश्चित रूप से सफलता दिलाएगी। ये इस बात की गारंटी होती है सूर्य रेखा की। तो यहाँ कुछ चिन्हों के बारे में बात कर लें जो अत्यंत भाग्यशाली मानी जाती है। अगर आपके सूर्य के क्षेत्र पर वी सिंबल का साइन नीचे है और यही सूर्य रेखा आगे बढ़ते हुए आपको फिर वी सिंबल का साइन यहाँ पर बना दे रही है, तो ये सीधे सीधे आप समझ जाइएगा कि आप खूब ज़्यादा संघर्ष के बाद जीवन में तरक्की करने वाले हैं। इसको और बारीकी से यहाँ पर मैं समझाना चाहूँगा आपको कि जैसे सूर्य की रेखा नीचे कहीं भी बन रही हो, वो उससे कोई मतलब नहीं है, सूर्य का क्षेत्र इतना है, इसके बीच में कहीं भी आपका बन रहा हो और हृदय रेखा के ऊपर। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि ऐसे जातक बहुत ज़्यादा अपने जीवन में अपने काम के रिगार्डिंग कंफ्यूज्ड होते रहते हैं और इन लोगों के जीवन में बेफिजूल की खर्ची इतनी होती है कि पूछिए मत। क्यों होता है? क्योंकि दो मुखी नीचे की तरफ़ सूर्य रेखा पैसा दो बार लगाता है किसी भी चीज़ में। ऐसा जातक कहीं भी जाएगा, एक बार पैसा लगाने के बाद उस चीज़ को भोगेगा, चाहे वो किसी प्रकार का यहाँ पर वस्तु हो या फिर किसी प्रकार की सुख सुविधा हो, और कुछ समय भोगने के बाद फिर और चाहेंगे कि और अच्छा यहाँ पर उस वस्तु को भोग, उस वस्तु का सुख को भोग सकें, या कुछ भी अपने जीवन में जब वापस से कुछ खरीदने जाएँगे तो सिमिलर चीज़ को ही दूसरे बार खरीद, यहाँ खरीदेंगे। तो यानी कहने का तात्पर्य इसमें यह है कि ऐसे जातक बेफिजूल की खर्चे में बहुत माहिर होते हैं, या इनका पैसा हमेशा दो बार लगेगा तब इनका काम बनेगा, एक बार पैसे लगने में काम नहीं होता है। और पैसा ऐसे ऐसे जगह लगता है कि बाद में अफसोस होता है कि इससे अच्छा तो दो पाँच रुपये और ज़्यादा लगा लेते, दूसरी चीज़ ले लेते, वो ज़्यादा लंबा चलता है, ये ज़्यादा अच्छा रहता। तो ये चीज़ क्या करता है कि ऐसे जातकों को पैसों की अहमियत बता देता है संघर्ष के बाद ही। फिर जब ऊपर में वी सिंबल का साइन बनता है तो इसका मतलब ये होता है कि ऐसा जातक अनेकों माध्यम से पैसा कमाएगा या फिर अनेकों माध्यमों से खर्च करेगा। तो खर्च भी वही व्यक्ति करेगा जिसके पास धन है उतना। तो ये दर्शा रहा है कि अब जो आप खर्च कर रहे हैं ये आप क्वालिटी चीज़ों के ऊपर खर्च कर रहे हैं, इसीलिए आप जैसे जातक पैसा दे करके अधिक काम, यानी अधिक पैसा दे करके काम कराने वाले होते हैं। पाँच दस रुपये के लिए, सौ रुपये के लिए ज़्यादा आनाकानी नहीं करते। तो इस कंडीशन में और ज़्यादा पैसा बढ़ता है क्योंकि पता रहता है पैसा कहाँ लगाना चाहिए, किस प्रकार से सदुपयोग करना चाहिए, क्योंकि आप जैसे जातक ये चीज़ समझ जाते हैं कि आपका समय ही आपका पैसा है। तो जिनका दो मुखी रेखा ऊपर की तरफ है, इनके पास समय ही नहीं रहता। इनके जीवन में सबसे बड़ी कमी इनका समय है और अपने लोग हैं। और जिनका नीचे दो मुखी रेखा है, अगर दोनों अलग-अलग किसी के हाथ में हो, यानी किसी के हाथ में दो मुखी रेखा नीचे ऊपर ना हो, उनकी बात की जा रही है कि अगर नीचे सिर्फ आपकी दो मुखी रेखा हो तो ऐसे जातक को कन्फ्यूज़न जीवन में इतना ज़्यादा रहता है कि अगर ये व्यक्ति एक घर का कोई छोटा सामान भी लेने जाएंगे तो भी किसी को साथ ले जाएंगे कि तुम बताओ क्या करना है। तो ये, ये सूर्य रेखा इतना जीवन में पहले शुरुआत में उतार चढ़ाव या संघर्ष या कठिनाइयाँ या फिर धोखे, इस कंडीशन में क्योंकि बेफिजूल की खर्ची होती है तो उसके अनुसार कई मर्तबा गलत लोगों पे भरोसा भी कर लेते हैं, तो वहाँ से भी जो ठोकर मिलती है तो उसके बाद इनको लोगों की परख हो पाती है। तो जब इस प्रकार का फॉर्मेशन हो कि ऊपर भी दो मुखी हो जाए, नीचे भी दो, दो मुखी हो जाए, तो सीधे सीधे समझ लीजिएगा कि आपके जीवन में जो भी कठिनाइयाँ या तकलीफ़ें आ रही हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपको सुधारने, आपको बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचाने या फिर आपके जीवन को बहुत सरल व सफल बनाने के लिए ही आ रही हैं। तो अगर इस प्रकार की युति किसी के हाथ में है तो वो निश्चित रूप से अपने आप को बहुत ही अत्यंत भाग्यशाली समझे। दूसरा एक फॉर्मेशन होता है दो मुखी रेखा का। दो मुखी रेखा का फॉर्मेशन कई मर्तबा अच्छा होता है, कई मर्तबा नकारात्मक प्रभाव दे जाता है।
सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव भी व्यक्ति के ऊपर ही निर्भर कर, निर्भर करता है। अगर ऐसा व्यक्ति मेहनती है तो इस कंडीशन में एक नहीं, दो नहीं, अनेकों माध्यम से धनार्जन कर सकता है, वो भी एक ही समय पर, और वो भी घर परिवार को संभालते हुए और खुद को भी देखते हुए। और ऐसा व्यक्ति अगर आलसी है, कामचोर है या बेईमान है, तो इस कंडीशन में जो पैसा आपके पास आएगा वो चला भी जाता है। यहाँ पर समझिएगा कि अगर दो रेखा आपके हाथ में चाहे छोटी हो या लंबी, आपके जीवन में एक से ज़्यादा माध्यम से धनार्जन और एक समय पर एक से ज़्यादा काम करने के अनेकों अवसर आएंगे। और इसीलिए ऐसे ज़्यादातर कमीशन बेस्ड भी काम करते हैं, एजेंट भी होते हैं, कंसल्टेशन में भी जाते हैं या किसी प्रकार से मार्केटिंग में भी इन्वॉल्व होते हैं। और दो का चार वाला जो काम है या चार का आठ वाला जो काम है, उसके द्वारा भी धनार्जन के योग निर्मित होते हैं। एक चीज़ मैं आपको यहाँ एक गुप्त राज बता देना चाहूँगा हस्तरेखा के अध्ययन के अतिरिक्त, कि ये भी देखने को मिला है कि जो व्यक्ति दो का चार काम करते हैं उनका जीवन में तरक्की होता रहता है। कंडीशन ये रहता है कि वो लोग डोनेट करते रहते हैं। डोनेशन एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें धन की शुद्धि हो जाती है। तो ऐसे जातक धन कमा गलत चीज़ से रहे भले से भले से ही, लेकिन उसका जो थोड़ा बहुत यूटिलाइजेशन है वो कहीं ना कहीं धर्म के काम में या फिर दान धर्म पूजा पाठ या खान पान या किसी भी प्रकार से सोशल वर्क के रूप में कर दे रहे हैं। हालांकि ये कहना भी गलत रहेगा कि आप किसी दूसरी चीज़ का पैसा इस प्रकार के शुभ काम में लगा रहे हैं, लेकिन ये चीज़ प्रैक्टिकली देखने को मिला है और मुझे तो बहुत खासकर रूप से ये चीज़ देखने को मिला है कि जो व्यक्ति ऐसे भंडारे रूप में कुछ कुछ काम कराते रहते, खासकर राजनेताओं के हाथ में ये चीज़ बहुत देखने को मिली है। तो वो लोग कुछ नहीं करते, साल भर में एक दो बार भंडारे उन्होंने करा दिए, भोज रख दिया या नवरात्रि के समय में कुछ आयोजन कर दिया, तो उन, उनका जो भी व्यवस्था है वो और ज़्यादा प्रगति ही करते रहता है, कम नहीं होता है। तो एक ये जो है इस काम को आप कर सकते हैं। बाकी दूसरा दो मुखी या फिर दो यहाँ पर आपकी सूर्य रेखा है, तो समझ जाइएगा कि आपका बचपन बिल्कुल ठीक नहीं है। बचपन ठीक नहीं है यानी आपका जवानी और जवानी के बाद का जो समय है बहुत ज़्यादा सुखमय और शुभ परिणाम देने वाला रहेगा। बहुत नाम इज्जत शोहरत कमाए या ना कमाए, परंतु धन बहुत अच्छे मात्रा में आपके पास जीवन में रहेगा। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें सूर्य के विषय में। ऐसे तो सूर्य रेखा या सूर्य पर्वत के बारे में जितनी बातें बता दी जाए सब के सब कम है, क्योंकि इतनी छोटी छोटी रेखाएं सूर्य के ऊपर इतना गहरा असर दिखा जाती हैं। किन्हीं दो व्यक्ति के हाथ में एक ही सूर्य रेखा हो लेकिन पूरा प्रभाव और परिणाम अलग आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि हथेली का आकार अलग रहेगा, रंग अलग रहेगा, ये पर्वत का क्षेत्र अलग रहेगा, इसमें मरकरी का किसी का दबाव रहेगा, किसी का शनि का दबाव रहेगा, नहीं तो सूर्य का उभार रहेगा। और इसी एक छोटी रेखा में भी छोटी छोटी रेखाएं साइड साइड में चलती रहती है, बहुत छोटी छोटी या फिर और भी अनदर लाइन क्रिस क्रॉस करके जाती है। तो इस कंडीशन में इसीलिए सूर्य रेखा का अध्ययन बहुत बारीकी से करना पड़ता है। और अगर किसी के हाथ में क्रॉस का चिन्ह है तो आप अपने ही व्यक्ति से इतना खतरनाक लेवल का धोखा मिलता है। और वो क्यों मिलता है? क्योंकि आपने भी पास्ट लाइफ में उस व्यक्ति को वही दिया था।
तो इसीलिए यहाँ इस वीडियो का तात्पर्य ये बताना था कि आपके जीवन में जो भी संघर्ष हो रहा है वो आपकी भलाई के लिए, आपके उद्धार के लिए, आपकी प्रगति के लिए ही हो रहा है। नेक्स्ट आने वाली वीडियो में सूर्य रेखा के और महत्वपूर्ण जानकारी आपको दिया जाएगा। तब तक आप अपना ध्यान रखें। कैसी लगी ये जानकारी ज़रूर बताएँ। तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।